हेलो स्टूडेंट, तो आज हम देखने वाले हैं प्रश्नावली दो दशमलव एक। पिछले वीडियो में हमने सभी प्रकार के संख्याओं के बारे में चर्चा किया, प्राकृत संख्या, पूर्ण संख्या, पूर्णांक, परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या। उसके बाद जो है परिमेय संख्या को संख्या रेखा में दर्शाना सीखा। आज हम देखने वाले हैं दो परिमेय संख्याओं के मध्य और परिमेय संख्या ज्ञात करना। तो आइए देखते हैं दो परिमेय संख्याओं के मध्य परिमेय संख्या ज्ञात करने से पहले ये कुछ सिंपल क्वेश्चन है, इनको हम पहले कर लेते हैं। यहाँ पर दिया है निम्नलिखित कथनों के लिए उदाहरण दीजिए। इस स्टेटमेंट के आधार पे हमको एक एग्जाम्पल देना है। एक संख्या जो प्राकृत संख्या, पूर्ण संख्या और पूर्णांक संख्या है, तो आपको पता है प्राकृत संख्या में एक से लेकर के अनंत तक, पूर्ण संख्या में जीरो से लेकर के अनंत तक और पूर्णांक में जीरो, धनात्मक और ऋणात्मक तीनों सम्मिलित होता है। तो यहाँ पर जो बोला गया है कि जो प्राकृत संख्या भी है, पूर्ण संख्या भी है और पूर्णांक भी है, यदि हम एक या एक से अधिक धनात्मक संख्या कोई भी लेंगे तो ये जो है आपका तीनों में आएगा। अगर एक लिख देते हैं तो ये प्राकृत संख्या भी है, पूर्ण संख्या भी है, पूर्णांक भी है। इसी प्रकार एक से लेकर के अनंत तक धनात्मक संख्या कोई भी लेंगे तो इसके लिए वो सही एग्जाम्पल होगा। एक संख्या जो पूर्ण संख्या हो परंतु प्राकृत संख्या न हो, तो ध्यान देंगे पूर्ण संख्या कहाँ से स्टार्ट होता है, जीरो से अनंत तक जाता है, और प्राकृत संख्या कहाँ से, एक से। तो अगर हम देखें कि पूर्ण संख्या जीरो से लेकर के जो है इधर अनंत तक जा रही है और प्राकृत संख्या एक से लेकर के अनंत तक जा रही है, इसमें बोला गया है कि एक संख्या जो पूर्ण संख्या तो हो ये परंतु प्राकृत संख्या न हो, तो वो कौन सा आता है, जीरो। ये आपका जीरो जो है, शून्य जो है, ये पूर्ण संख्या है परंतु ये प्राकृत संख्या नहीं है। एक संख्या जो परिमेय संख्या हो परंतु प्राकृत संख्या न हो, अब यहां पर भी देखें परिमेय संख्या हो पर प्राकृत संख्या न हो, तो प्राकृत संख्या में तो आपका एक से लेकर के जो है अनंत तक पूरा आ जाता है। तो यहां पर ऐसा कौन सा संख्या ले सकते हैं जो प्राकृत संख्या तो है पर सॉरी ऐसा संख्या जो परिमेय संख्या तो है पर वो प्राकृत संख्या नहीं है। तो एक से लेकर के इधर अनंत तक को तो हम नहीं ले सकते क्योंकि वो जो है प्राकृत संख्या हो जाता है, और यहाँ पर हमको क्या बोला है, प्राकृत संख्या नहीं होना चाहिए। तो ये प्लस वन से लेकर के इधर प्लस साइड अनंत तक हम नहीं ले सकते। इधर आपका क्या है, zero, minus one, minus two, इसमें से कोई भी एग्जाम्पल को आप दे सकते हैं।
ये सभी जो है परिमेय संख्या तो होगा परंतु प्राकृतिक संख्या नहीं होगा। एग्जाम्पल के लिए जीरो अगर ले लें तो जीरो जो है, जीरो को हम जीरो बटे एक लिख सकते हैं, तो ये परिमेय संख्या के रूप में आ जाता है। ऋण एक को अगर लें तो ऋण एक बटे एक लिख सकते हैं, ये भी आपका परिमेय संख्या के रूप में आ जाएगा। लेकिन ये दोनों को अगर हम देखते हैं, ये दोनों परिमेय संख्या तो हैं परंतु ये प्राकृतिक संख्या नहीं है। तो इसका आंसर जो है आप जीरो भी लिख सकते हैं, माइनस वन लिख सकते हैं, माइनस टू लिख सकते हैं, आप इधर माइनस आई कोई भी संख्या ले सकते हैं, वो जो है आपका परिमेय संख्या हो जाएगा परंतु प्राकृतिक संख्या नहीं होगा। तो इस प्रकार से जो है ये हो गया। अब इसके बाद हम लोग देखने वाले हैं छह व सात के बीच तीन परिमेय संख्याएं ज्ञात करें। तो पिछले वीडियो में जो है मैं इसको जो है एक्सप्लेन कर चुका हूं। छह और सात के बीच हम औसत विधि के द्वारा परिमेय संख्या ज्ञात कर चुके हैं। औसत विधि में होता क्या है कि जो भी दो नंबर हमको दिया गया है वो दोनों को जोड़ दो और उसको दो से भाग दे दो, तो एक परिमेय संख्या हमको मिल जाता है। तो यदि आपको ये प्रश्न देखना है तो आप इसके जस्ट पहले वाले वीडियो को देख लेंगे, तो छह और सात के बीच परिमेय संख्या ज्ञात करने का विधि जो है आपको पता चल जाएगा। अब हम तीसरा प्रश्न देखते हैं। चार बटे सात व पांच बटे सात के बीच पांच परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। यहां पर ये चार बटे सात और पांच बटे सात, इसके बीच में हम परिमेय संख्या कैसे ज्ञात करेंगे, इसको पहले थोड़ा सा हम संख्या रेखा में समझ लेते हैं। आइए देखते हैं। मान लेते हैं ये जो है आपका संख्या रेखा है, यहाँ पर है शून्य, यहाँ पर आपका एक, यहाँ पर दो और इधर आगे और बढ़ा सकते हैं, इस तरफ ऋण एक, ऋण दो, ये भी आगे बढ़ेगा। मान लेते हैं यहाँ पर यदि आप कोई भी एक नंबर ले लें, जीरो से एक के बीच को यदि हम यहाँ पर जो है पांच भागों में बांट दें, एक, दो, तीन, चार, पाँच, कितने भागों में बांट रहे हैं? पांच। तो ये जो आपका पहला वाला है ये क्या कहलाएगा? एक बटे पाँच। उसके बाद दूसरा वाला क्या कहलाएगा? दो बटे पाँच। तीसरा वाला तीन बटे पाँच, चौथा वाला चार बटे पाँच और ये पाँच बटे पाँच, यानी कि क्या हो जाता है, ये एक हो जाता है। ठीक, अब यदि आपको एक क्वेश्चन दिया जाए कि एक बटे पाँच और चार बटे पाँच के बीच में आप दो परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए, ध्यान देंगे, ये है आपका एक बटे पाँच और ये है आपका चार बटे पाँच। तो यहाँ पर एक बटे पाँच और चार बटे के पाँच में अगर हम देखें तो हमको दो संख्या मिल रहा है, ये आपका दो बटे पाँच और ये तीन बटे पाँच है ना। इन दोनों के बीच में हमको क्या मिल रहा है, दो बटे पाँच और तीन बटे पाँच। अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए, यहाँ पे दोनों के हर में कैसा संख्या था, समान संख्या। जब दोनों के बीच में समान दोनों के हर में समान संख्या है तो अंश में देखते हैं कि कौन कौन सा नंबर दिया गया है, जैसे एक और चार। तो हमको ये पता है कि एक और चार के बीच में कौन कौन से संख्याएं मौजूद हैं, दो और तीन। तो यहां पर हम दो बटे तीन, दो बटे तीन बोलता हूं, दो बटे पांच और तीन बटे पांच हम ले लेते हैं। कहने का मतलब मेरा ये है कि अगर दोनों के हर में समान हैं तो दोनों के अंश को हम देखते हैं कि दोनों के बीच में कितने संख्या मौजूद हैं। तो यहाँ पर तो हर में अगर देखा जाए तो सात और सात बराबर है, लेकिन अंश में यहाँ पर चार है और यहाँ पर क्या है, पांच, और चार और पांच के बीच में कोई संख्या नहीं है। तो अगर इस टाइप का आ जाता है, अगर हमको संख्या मिलता है तब तो अच्छी बात है। एक बटे पांच, चार बटे के पांच के बीच में बोला गया दोनों के हर समान है, तो अंश में हम देखें कि एक और चार के बीच में कौन सा संख्या है, तो ये आपका दो और तीन है। तो इसलिए हम बता दिए कि दो बटे पांच होगा और तीन बटे पांच होगा। केवल दो नंबर हम ले सकते हैं यहाँ पर फिलहाल अभी। लेकिन मान लो हमको यहीं पर बोल दिया कि पांच नंबर ज्ञात कीजिए, एक बटे पांच और चार बटे पांच के बीच में पांच संख्या आपको ज्ञात करना है, तब फिर क्या करेंगे, इसके लिए जो है अभी मैं इस क्वेश्चन के द्वारा आपको बता रहा हूं। तो देखते हैं चार बटे सात और पांच बटे सात के बीच में हम पांच परिमेय संख्या कैसे ज्ञात करेंगे। इसके पहले जो है आप लोगों को तुल्य परिमेय संख्या बताया जा चुका है, तो उसी के आधार पे यहां पर बनने वाला है चार बटे सात। अब ध्यान दीजिएगा, चार बटे सात एक परिमेय संख्या है और चार बटे सात और पांच बटे सात के बीच में आपको कितना परिमेय संख्या ज्ञात करना है, पांच परिमेय संख्या ज्ञात करना है। तो एक काम कीजिएगा, जितना परिमेय संख्या बोला जाता है उसमें प्लस वन कर दें तो कितना हो जाएगा ये पांच धन एक बराबर छह। और ये जो संख्या दिया गया है इसके अंश और हर दोनों में छह का हम गुणा कर देंगे तो क्या हो जाएगा, छह चौक चौबीस और छह सत्ते बयालीस।
यानी कि चार बटे सात का एक तुल्य परिमेय संख्या हमको क्या मिला, चौबीस बटे बयालीस। ठीक वैसे ही पांच बटे सात के बीच के लिए भी हम यही करेंगे। पांच बटे सात के अंश और हर में हम छह का गुणा कर देते हैं। पांच छह का कितना हुआ तीस और छह सत्ते कितना हुआ बयालीस। अब देखिए दोनों के हर में कैसा हो गया, समान। दोनों के हर समान हो गए और अंश में कितना कितना है, चौबीस और तीस। तो आप चौबीस और तीस के बीच में आपको कितने नंबर मिलते हैं, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस और उनतीस। कितने नंबर हो गए, एक, दो, तीन, चार, पांच। और सभी के बटे में हम कितना कर देंगे, बयालीस। तो इस प्रकार से देखते हैं कि चौबीस बटे बयालीस और तीस बटे बयालीस के बीच में ये आपको पांच परिमेय संख्या मिल जाते हैं, जो कि वास्तव में किनके किनके बीच हैं, चार बटे सात और पांच बटे सात के बीच में हैं। क्यों ऐसा है? क्योंकि चार बटे सात के जगह में हम कितना लाए हैं, चौबीस बटे बयालीस। ये दोनों तुल्य परिमेय संख्या हैं, यानी कि बराबर हैं। वैसे ही पांच बटे सात के तुल्य परिमेय संख्या क्या लिए हम लोग, तीस बटे बयालीस। तो इन दोनों के बीच में जो भी नंबर होगा वो जो है इन दोनों के बीच में भी होगा। यहां पर अब जो है एक तो समझ में आ जाता है कि चार बटे सात को हम चौबीस बटे बयालीस बनाएं, पांच बटे सात को तीस बटे बयालीस बनाएं, इन दोनों के बीच में जो नंबर मिला इन दोनों के बीच में भी होगा। लेकिन यहाँ पर पांच परिमेय संख्या ज्ञात करने के लिए बोला गया था, तो इसमें प्लस वन करके सिक्स हुआ और हम यहाँ पर सिक्स का जो है इसके अंश और हर में गुणा किए। ऐसा क्यों? हम कोई दूसरे नंबर का ज्ञात नहीं कर सकते क्या? बिल्कुल कर सकते हैं। आप दोनों के बीच में जो है यहाँ पर जैसे छह का गुणा किए, आप पांच का भी कर सकते हो, चार का भी कर सकते हो, तीन का भी कर सकते हो, दो का भी कर सकते हो, दस का भी कर सकते हो। अब देखते हैं कि अगर हम पांच का गुणा करते तो होता क्या, चार बटे सात, तो चार गुणित पांच बटे सात गुणित पांच अगर हम कर देते, चार पंचे बीस, सात पंचे पैंतीस। पांच बटे सात का सेम देख लेते हैं, पांच गुणित पांच बटे सात गुणित पांच, पांच पंचे पच्चीस, सात पंचे पैंतीस, दोनों के हर में कैसा हो गया, समान। अब यहाँ पर बीस और पच्चीस इनके बीच में हमको कितने नंबर मिलेंगे, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस। कितने नंबर मिले हमको? चार नंबर। बोला कितना गया था? पांच नंबर। तो यहां पर जो है हमको परेशानी हो जाता है, इसलिए जितना नंबर ज्ञात करना है उसमें एक प्लस कर दो और जो नंबर आता है उसी का आंसर हर में जो है आप गुणा करेंगे। यदि आपको ज्यादा नंबर चाहिए आप डायरेक्ट दस का गुणा कर दीजिए, आपको ज्यादा नंबर मिल जाएंगे। और ज्यादा चाहिए सौ का गुणा कीजिए, और ज्यादा चाहिए एक हजार का गुणा कीजिए। तो इस प्रकार से जो है यहाँ पर हम गुणा कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन को मैं कंटिन्यू करता हूं। जैसे यहाँ की चार बटे सात का हो गया चौबीस बटे बयालीस, पांच बटे सात का हो गया तीस बटे बयालीस। अब यहाँ पर लिख देते हैं चौबीस बटे बयालीस व तीस बटे बयालीस के मध्य पांच परिमेय संख्या कितना हो जाएगा? पच्चीस बटे बयालीस, छब्बीस बटे बयालीस, सत्ताईस बटे बयालीस, अट्ठाईस बटे बयालीस, उनतीस बटे बयालीस। एक दो तीन चार पाँच हो गया है, जो कि अब हमको इन दोनों के बीच में नहीं बोला था, किनके बीच में बोला था? चार बटे सात और पांच बटे सात के बीच में। तो हम लिख देंगे जो कि चार बटे सात व पांच बटे सात के मध्य हैं, और ये हो जाता है हमारा आंसर। तो इस प्रकार से अगर जैसे पहला हम लोग दूसरा क्वेश्चन में देखे थे कि छह और सात केवल वो जो है पूर्णांक के रूप में है, परिमेय हम बना सकते हैं छह बटे एक करके, सात बटे एक करके, लेकिन ये केवल अभी फिलहाल पूर्णांक के रूप में है। इनका बीच में अगर परिमेय संख्या ज्ञात करना हो तो हम औसत विधि से ज्ञात कर सकते हैं, दोनों को जोड़ दो, दो से भाग दे दो। लेकिन अगर भिन्न के रूप में परिमेय संख्या के रूप में दिया है चार बटे सात, पांच बटे सात, दोनों के हर कैसे हैं? समान है। उस कंडीशन में आपको कितना परिमेय संख्या ज्ञात करने के लिए बोला जाता है उसमें प्लस वन करो, जो नंबर आएगा इनके अंश और हर में गुणा करके तुल्य परिमेय संख्या प्राप्त करो, फिर दोनों के मध्य में परिमेय संख्या प्राप्त हो जाएगा। अब यहां पर जो है सेम क्वेश्चन, जैसे ये तीसरा क्वेश्चन जैसा लिया गया है सेम जो है आपका छठवां क्वेश्चन दिया गया है, पांच बटे दस और नौ बटे दस के बीच की कोई तीन परिमेय संख्या।
कितने परिमेय संख्या? तीन परिमेय संख्या हमको ज्ञात करना है। तो दोनों के हर में कैसे हैं? समान, दस दस। अंश में कितना कितना है? अंश में है आपका पांच और नौ। तो पांच और नौ के बीच में आपको कितने परिमेय संख्या मिल जाएंगे? एक मिलेगा आपको छह, दूसरा सात, तीसरा आठ। तो ये आपको तो तीन नंबर ऐसे ही पता है, तो आप सीधा सीधा लिख सकते हैं कि पांच बटे दस और नौ बटे दस के बीच तीन परिमेय संख्या क्या हो जाएगा आपका? छह बटे दस, सात बटे दस और आठ बटे दस। यही आपका आंसर हो जाएगा। इसमें आपको कोई भी झंझट करने की आवश्यकता नहीं है। अब यहां पर देखते हैं प्रश्न चौथा, दो बटे तीन व तीन बटे चार के बीच तीन परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। अब यहां पर तीसरा और चौथा में थोड़ा अंतर है। अंतर क्या है? तीसरा प्रश्न जो लिया गया था इसमें अंश दोनों के हर जो हैं आपस में कैसे थे? समान। लेकिन यहां पर चौथा में दोनों के हर जो है समान नहीं है। जब हर समान नहीं है तो सबसे पहले हमको क्या काम करना होगा? दोनों के हर को समान करना होगा, उसके बाद जो है हम परिमेय संख्या प्राप्त करेंगे। देखते हैं कैसा होगा। हमको दिया गया है दो बटे तीन और तीन बटे चार। एक तरीका तो ये होता है कि तीन और चार का आप क्या ज्ञात कर लें, लघुत्तम, या फिर एक काम और हो सकता है, ये जो दूसरे के हर में है इसके अंश और हर में गुणा कर दो, और पहले के हर में है दूसरे के अंश और हर में गुणा कर दो। मतलब वही है, लघुत्तम लेंगे फिर भी वही आएगा और ये प्रक्रिया करेंगे फिर भी वही मिलने वाला है। तो यहां पर दो बटे तीन, दूसरे के हर में कितना है चार, हम चार का गुणा कर दिए, कितना आ जाएगा चार दूनी आठ और चार तिया बारह। तीन बटे चार को लेते हैं तो यहां पर तीन बटे चार गुणित पहले के हर में तीन था, तीन का गुणा कर दीजिए, तीन तिया नौ और चार तिया बारह। अब देखिए दो बटे तीन बन चुका है आठ बटे बारह और तीन बटे चार बन चुका है नौ बटे बारह। दोनों के हर कैसे हो गए? समान हो गए। अब दोनों के हर समान हो गए हैं तो अंश में देखो इनके बीच आप क्या ज्ञात कर सकते हैं। तो आठ और नौ के बीच में तो कोई संख्या है नहीं, तो करें क्या, हमको बोला गया है तीन परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए, तो थ्री में वन प्लस कर दो, कितना आएगा फोर। यानी कि अब जो है आठ बटे बारह के अंश और हर में आप कितने का गुणा करेंगे, चार का गुणा करेंगे। तो यहां कर देते हैं आठ बटे बारह बराबर आठ बटे बारह गुणित चार बटे चार, कितना आएगा आठ चौक बत्तीस बटे बारह चौक अड़तालीस।
नौ बटे बारह, तो ये हो जाएगा नौ गुणित चार बटे बारह गुणित चार, नौ चौक छत्तीस और बारह चौक अड़तालीस। अब देखिए यहाँ पर भी अब दोनों के हर कैसे हो चुके हैं, समान, और यहाँ पर अंश में कितना है, बत्तीस और छत्तीस। तो बत्तीस और छत्तीस के बीच में कौन कौन से संख्या होंगे, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस। हमको तीन परिमेय संख्या बोला था, तीन हमको मिल रहा है, तो यहाँ लिख देंगे आठ बटे बारह, सॉरी बत्तीस बटे अड़तालीस व छत्तीस बटे अड़तालीस के मध्य तीन परिमेय संख्या कौन कौन से होंगे, तैंतीस बटे अड़तालीस, चौंतीस बटे अड़तालीस, पैंतीस बटे अड़तालीस। अब ये तैंतीस बटे अड़तालीस, चौंतीस बटे अड़तालीस और पैंतीस बटे अड़तालीस जो बोला गया है, हमको तो ये दोनों नंबर दिया गया था ना, ये कहाँ से आ गया? तो ये दोनों किसके किसके बीच हैं, बत्तीस बटे अड़तालीस और छत्तीस बटे अड़तालीस के बीच हैं। पर बत्तीस बटे अड़तालीस किसके जगह आया है, आठ बटे बारह के जगह आया है। आठ बटे बारह किसके जगह आया है, दो बटे तीन के। ठीक वैसे ही छत्तीस बटे अड़तालीस हमको नौ बटे बारह के जगह में मिला है और नौ बटे बारह किसके जगह मिला है हमको, तीन बटे चार। तो इनके बीच में जो परिमेय संख्या हम प्राप्त कर रहे हैं निश्चित रूप से वो इन दोनों के मध्य में होंगे। तो यहाँ पर लिख देंगे जो कि दो बटे तीन व तीन बटे चार के मध्य होंगे। तो इस प्रकार से जो है हम कोई भी दो परिमेय संख्या के बीच में परिमेय संख्या ज्ञात कर सकते हैं, चाहे जितना चाहें उतना परिमेय संख्या ज्ञात किया जा सकता है। तो इस प्रकार से ये प्रश्न क्रमांक चार भी आपका कंप्लीट होता है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं पांचवा, ऋण एक और दो के बीच चार परिमेय संख्या ज्ञात करना है। अब यहाँ पर ऋण एक और दो के बीच ये भी पूर्णांक के रूप में है, तो हम चाहें तो ये औसत विधि के द्वारा ज्ञात कर सकते हैं या फिर अभी जो विधि बताया गया है उसके हिसाब से भी आप कर सकते हैं। वैसे ये जो विधि बताया गया इसमें कैलकुलेशन करना ज़्यादा नहीं पड़ता, औसत विधि के तुलना में ये विधि ज़्यादा आसान होता है। तो देखते हैं पांचवा क्वेश्चन हमको दिया गया है ऋण एक और दो के बीच कितने परिमेय संख्या, चार। तो चार में एक प्लस कर दो कितना हो जाएगा, पांच। यानी कि यहाँ पर जो हमको ऋण एक दिया गया है, ऋण एक को हम क्या लिख सकते हैं, ऋण एक बटे एक। अब इसके अंश और हर दोनों में आप पांच का गुणा कर दीजिए, क्या हो जाएगा, ऋण पाँच बटे पाँच। वैसे यहाँ पर दिया गया है दो, दो को हम क्या लिख सकते हैं, दो बटे एक। तो ये दो बटे एक अंश और हर दोनों में हम पाँच का गुणा कर देंगे, दो पंचे दस, पाँच एकम पाँच। अब यहाँ पर देखिए दोनों के हर कैसे हो चुके हैं, समान। अब अंश को देखिए, ऋण पाँच और दस के बीच में कितने परिमेय संख्या आप ज्ञात कर सकते हैं, ऋण चार, ऋण तीन, ऋण दो, ऋण एक, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। ये हो गया आपका तेरह, तेरह जो है परिमेय संख्या हमको मिलेगा, जिनमें से कितना आपको चाहिए, चार। तो तेरह में से कोई भी चार को आप लिख दीजिए। तो यहां हम लिख देंगे ऋण पाँच बटे पाँच व दस बटे पाँच के मध्य चार परिमेय संख्या। आप अपने हिसाब से जिसको लिखना है लिख सकते हैं। ऋण चार बटे पाँच, ऋण दो बटे पाँच, दो बटे पाँच, चार बटे पाँच, एक दो तीन चार हो गया है, जो कि ऋण एक व दो के मध्य हैं। और इस प्रकार से ये हमारा क्या हो जाता है, आंसर हो जाता है। तो ये आपका पांचवा भी कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पर जो है एक लास्ट क्वेश्चन सातवां है, सात बटे तीन और ऋण सात बटे तीन को संख्या रेखा पर दर्शाइए। वैसे संख्या रेखा को दर, संख्या रेखा में परिमेय संख्या को दर्शाने के लिए पिछले वीडियो में हम देख चुके हैं, फिर भी मैं इसको एक बार रिपीट कर देता हूं। बोला गया है सात बटे तीन और ऋण सात बटे तीन, तो निश्चित रूप से यहाँ पर बटे में कितना है, तीन। तो जीरो और एक के बीच को हमको कितने भाग में डिवाइड करना पड़ेगा, तीन भाग में। तो पहले ही मैं वैसे करते खींच देता हूँ, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, ये जो है ऐसा क्रम से आगे बढ़ेगा। ये आपका एक दो तीन, यहाँ पर भी एक दो तीन, ऋण एक हो जाएगा, एक दो तीन, ऋण दो हो जाएगा, एक दो तीन, ऋण तीन हो जाएगा, और इधर भी एरो मार्क। ये आपका हो गया संख्या रेखा। ध्यान देंगे बटे में कितना है, तीन, इसीलिए जीरो और एक के बीच को हम कितने भाग में डिवाइड किए हैं, तीन भाग में। अब आपको सात बटे तीन दर्शाना है तो जीरो से आप सात जो है काउंट कर लीजिए। तो ये जीरो के बाद आपका एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये वाला भाग जो है आपका सात बटे तीन को प्रदर्शित करता है। ऋण सात बटे तीन अगर देखें तो जीरो से आपको लेफ्ट साइड में आना पड़ेगा, तो यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः सात, और ये आपका ऋण सात बटे तीन को प्रदर्शित करता है। तो इस प्रकार से हम प्रश्नावली दो दशमलव एक, प्रश्नावली दो दशमलव एक का जो है प्रश्न क्रमांक सात तक जो है कंप्लीट कर चुके हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।